Beawar के Shambhu Lal Gurjar जो ट्रांसपोर्ट व्यवसायी है, पुलिस प्रताड़ना से त्रस्त होकर न्याय की गुहार लगा रहे हैं। Shambhu Lal का आरोप है कि पुलिस उनसे नियमित रूप से पैसे मांगती है और मना करने पर उन्हें झूठे मुकदमों में फंसा दिया जाता है। उन्होंने बताया कि उन्हें जान से मारने की धमकियां मिलती है, एक बार जेल भी भेजा गया। जमानत पर बाहर आने के बाद शंभूलाल को एक महिला द्वारा झूठे मामले में फंसाया गया, लेकिन वे फिर से बच गए। उन्होंने विभिन्न स्थानों पर शिकायत दर्ज करवाई, परंतु कोई ठोस कार्यवाही नहीं हुई। शंभूलाल का आरोप है कि उन्होंने जिले के एसपी को कई बार अपनी एफआईआर दर्ज कराने की आवेदन किया, लेकिन कहीं से भी न्याय की उम्मीद नहीं लगी। व्हाट्सएप पर अलग-अलग नंबरों से धमकी भरे संदेश भेजे जाने की भी शिकायत की, लेकिन अभी तक एफआईआर दर्ज नहीं हुई है। अंततः अदालत ने एफआईआर को आदेश तो दिया, परंतु उसमें भी तारीख निर्धारित कर दी गई। निराश होकर शंभूलाल भाजपा प्रदेश कार्यालय में अपनी फरियाद लेकर आए। साथ ही मुख्यमंत्री को भी कई बार अपनी स्थिति से अवगत कराया, परंतु कोई असर नहीं हुआ। शंभूलाल का कहना है कि उनके और उनके परिवार की जान को खतरा है, परंतु पुलिस कोई कार्यवाही नहीं कर रही है। उन्होंने आरोप लगाया है कि अपराधियों को पुलिस का संरक्षण मिला हुआ है और उन पर कोई कार्यवाही नहीं की जा रही है। न्याय की उम्मीद में शंभूलाल ने सरकार से अपील की है कि उन्हें और उनके परिवार को सुरक्षा प्रदान की जाए और अपराधियों के खिलाफ सख्त कार्यवाही की जाए।
सर, मेरा नाम Shambhu Lal Gurjar है, पुलिस थाना विजयनगर, जिला Beawar है। पहले हमारा जिला अजमेर था। मेरा दो कांस्टेबल थे, शंकर राम और हेमराज। वो किसी मुलजमान के जरिए वहाँ जानकारी के तहत वो मेरे ऑफिस के बाहर आए और मेरी जानकारी हो गई। वो उस इलाके में घूमते रहते थे तो अच्छी फ्रेंडशिप हो गई। तो उन्होंने क्या, मेरी गाड़ियाँ रोड पे खड़ी होती थी तो वो मंथली वाला सिस्टम में परेशान करने लग गए थे। तो हमारा विवाद मंथली से रिलेटेड हुआ। उसके बाद वो हम जब चाहे जब बोले आज फलानी महिला का आज केस है, बोले इसमें पचास हज़ार डालो, बीस हज़ार डालो, तीस हज़ार डालो, ऐसे करते करते उन्होंने काफ़ी लाखों रुपए अपने अकाउंट में भी ले लिए और अपने रिश्तेदारों के अकाउंट में भी डलवाए, जिनका मेरे पास बैंक स्टेटमेंट है मौजूद है और फ़ोन पे डिटेल भी है पूरा। उसके बाद मैंने उनकी कंप्लेंट की, कंप्लेंट की तो उनको लाइन हाजिर कर दिया। लाइन हाजिर करने के बाद उनके रिलेटिव में एसएचओ लगे हमारे विजयनगर में और उनके रिलेटिव एक कांस्टेबल और आ गया एसएचओ के नीचे जो रीडर होता है, वो उन्होंने परेशान करना शुरू कर दिया। फिर उन्होंने शिवचरण जी एसआई के जरिए मुझे परेशान करना शुरू किया कि मेरा कोई पॉइंट ढूंढ रहे थे, पॉइंट नहीं मिला, तो मेरा एक मकान के ऊपर स्टे की कार्रवाई थी, तो मैंने वो स्टे ले रखा था उस मकान पे, उस पर कार्रवाई करने चले गए। तो वो जैसे ही वो कार्रवाई करने गए, मैंने स्टे दिखाया, वो नहीं माने, नहीं माने तो मैंने कोर्ट कंडेम किया। कोर्ट कंडेम करने के बाद शिवचरण जी एसआई ने मुझे धमकी दी थी, देख लूँगा, उसकी फ्रेश रिलीज भी है दो साल पहले की।
तो वो धमकी देने के बाद मैंने एसपी से शिकायत की, कार्रवाई नहीं हुई। मैं सीएम तक भी आया, उस समय अशोक गहलोत जी थे, जन सुनवाई में भी आके गया था, लेकिन उस पर कोई सुनवाई नहीं हुई। आखिर में मैं हार थक के फिर मेरे कुछ मिलने वाले पुलिस विभाग से अधिकारियों ने मुझे बोला कि ये अच्छा नहीं होता, तो मैंने उस पर साइन कर दिया, समझौता कर दिया। लेकिन उन्हीं शिवचरण जी ने महावीर जी मीणा एसएचओ जो प्रेजेंट में प्रतापनगर थे, अभी सस्पेंड हो गए वो, वो महावीर जी मीणा को मीणा से मिलके और चांद सिंह जी से कांटेक्ट किया। चांद सिंह जी के और ये महिला के पड़ोसी भी हैं और अच्छे मित्रता है। और ये महिला एक प्राइवेट स्कूल में जॉब करती है, इनको आठ दस हज़ार रुपये जो भी सैलरी मिलती है।
किस महिला की बात कर
संजू लोहार, संजू लोहार है, सोनियाना इनका ससुराल है, पुलिस लाइन में रहते हैं भीलवाड़ा में, और आरजे के रहने वाले हैं।
इस महिला ने क्या किया आपके साथ?
इस महिला ने शुरुआत में मुझे मैसेज करना शुरू किया कि सर आपका म्यूजिक का काम है तो मुझे एंकर का कोई काम हो तो दे दीजिए। तो मेरे पास एंकर का महिला का कोई काम नहीं था, तो मैंने इसको उसमें नहीं रखा। मैंने कहा मेरे ऑफिस का घंटा आधा घंटे का फ़ोन ट्रैकिंग का देख लेना, थोड़ा छोटा मोटा होता। तो मैं बोला आठ दस हज़ार मैं आपको वैसे ही कर दूंगा। वो मैंने एक महीना चौदह दिन को इन्होंने काम किया। मैंने वो काम करने के बाद इन्हें धीरे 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 अच्छा व्यवहार बढ़ाते रहे। मेरे ऑफिस का जितना भी डाटा है सब पुलिस वालों को, इनके मिलने वालों को देते रहे। फिर आखिर में इस महिला ने बोला कि मेरे घर में आज ये तकलीफ है, आज ये तकलीफ है, और कभी जयपुर चलो, कभी हनुमानगढ़ चलो, कभी नाथद्वारा चलो, कभी उदयपुर चलो। इनका आठ नौ महिला का ग्रुप है। इनके क्या जितने भी बॉयफ्रेंड है उनको पहले आगे होटल में भेज देंगे, वो होटल में रुकेंगे, ये पीछे से सब फैमिली वालों को ग्रुप बना के जाएंगे कि हम घूमने जा रहे हैं। फिर वहाँ जाने के बाद उनके साथ जो भी वो जो कुछ होता है उसका वीडियो फोटो बनाएंगे, फिर वो पैसा मांगना शुरू कर देंगे। कभी एक लाख, दो लाख, कभी कुछ कभी कुछ नहीं दिया तो वो धमकी देते हैं कि हम आपको ऐसे फंसा देंगे। और उसमें फिर फ़ोन करते हैं चांद सिंह जी राणावत या इनके एक दो कांस्टेबल हैं जो इस प्रतापनगर थाने का डिटेल उठा के देख लेंगे तो आपको सौ से ज़्यादा ऐसे केस मिलेंगे जैसे मेरे जैसे। और इस महिला के साथ मेरे जैसे एक दो बंदे और फंसे हुए हैं जो अभी सामने भी नहीं आ रहे हो, जैन लोग हैं। ये मैं जब जेल में गया, मेरे को विजन मैं बता रहा हूँ, वो इन्होंने क्या मुकदमा दर्ज कर लिया, मैंने पैसे देने के लिए मना कर दिया।
जेल जेल में क्यों गए आप?
तो जैसे मुकदमा दर्ज किया, मुझे मतलब परिवार दे दिया कि मुझे परेशान कर रहा है, तो मैंने इनको नंबर ब्लैक लिस्ट में डाल दिया था।
किस बात में वो?
मैं एक पाँच नवंबर को सो रहा था घर पे, ये अचानक विजयनगर थाने से आठ दस आए थे सिविल ड्रेस में, दो वर्दी में थे, तीन वर्दी में सॉरी, एक विजय सिंह राठौड़ और एक शिवराज पहाड़िया और शिवचरण गुर्जर, ऐसा ही हमारे समाज का ही है। ये तीनों आए अचानक, आते ही इन्होंने सीधा बंदूक रख दिया। मेरे भाई भी डर गई, मेरे बच्चे छोटे घर वाले दूसरी फैमिली वाले सब बाहर गए थे, कोई फंक्शन था। आते ही बोला कि आज तो फंस गया बेटा।
मैं कहा हुआ क्या? बोले हम थाने ले जाओ, थाने जाने के बाद पता चलेगा। जाते ही मुझे शिवराज पहाड़िया की प्राइवेट कार थी, वो वेगनार कार, उसमें बिठा दिया। मेरे घर के बाहर ही खड़ी थी, नहीं सरकारी गाड़ी नहीं थी।
सरकारी गाड़ी नहीं आई थी।
और मेरे घर में दो गेट है तो दोनों गेट से अलग अलग आए थे, इन्होंने ग्रुप बना के फिर अचानक अंदर एंट्री की। वो जैसे उस कार में बैठ के रवाना होने लगे, शिवचरण जी ने इनके साथ अमिताभ कांस्टेबल है दो तीन, जिनके और भी कई लोग नाम भी नहीं जानता हूँ मैं, उनको बोला कि इनकी गाड़ियाँ वाड़ियाँ सब उठा लो, घर की तलाशी कर लो। तलाशी भी कर लिया इन्होंने। मेरी मेरी कार खड़ी थी घर पे, उस कार को भी उठा के ये थाने ले आए।
किस उसमें?
मतलब मुझे बताया नहीं, कुछ भी कारण नहीं बताया मुझे। मैंने कहा साहब कपड़े तो पहनने दो, बोले कपड़े, बोले अब अब कहाँ कपड़े पहनने, अब तो उतारने हैं तुम्हारे। जैसे थाने लाए, थाने लाते ही दिनेश जी चौधरी ऐसे जो थे, जाते ही उन्होंने मुझे बहुत एक ही गाली दिया, गंदा गाली दिया और आते एक थप्पड़ मारा। फिर बोला कि मैं तेरे को इसलिए बुलाया कि तू मेरे से मिला नहीं इतने दिनों में। मैं कहा साहब तो इस कंडीशन में कौन बुलाता है? फिर बोला शिवचरण को कि अब तुम चालू हो जाओ। तो शिवचरण जी ने मारना शुरू किया तो मेरे अभी भी गर्दन में मोच है। इन्होंने मारा करीब 10 से 15 मिनट, आठ दस मारा और मेरे भाई वगैरह छोटे, मेरे वाइफ ने फोन कर दिया तो ससुराल वाले भी आ गए। जैसे वो आए, आते ही इनको पता चल गया कि अब मैटर बढ़ जाएगा, मीडिया वाले आ गए। तो तो मीडिया वाले को, लोकल मीडिया को पता नहीं कैसे दबा दिया ऊपर वाला जाने। और मुझे हैंड टू हैंड शिवराज पांडे की कार में बिठा के बोले इसको भीलवाड़ा छोड़ के आ जाओ। तो रायला के पास, भीलवाड़ा जिले में रायला गांव आता है, वहाँ सरेड़ी चौराहा पड़ता है, आशीर्वाद होटल है, एक गुजराती होटल बड़ा, उसके सामने ले जाके ये मुझे छोड़ दिया विजयनगर। वहाँ करीब आधा पौन घंटे तक बैठे रहे। उस बीच शिवराज पहाड़िया और विजय सिंह ने मतलब वो चमड़ी काटना, मतलब गंदी गंदी गालियाँ देना, जितना जो टॉर्चर कर सकते पूरा कर लिया। उसके बाद वहाँ से भीलवाड़ा पुलिस आई, ये चांद सिंह राणावत और ये आए। मैं फिर समझ गया, मैं बोला मैटर वही है। वो आए, आते ही उनकी कार में बिठाया और ले गए प्रतापनगर थाना। जैसे प्रतापनगर थाने गए और वहाँ जाते ही मुझे अंदर बंद कर दिया उसमें लॉकर में एक सौ इक्यावन में।
किन धाराओं में बंद
लेकिन उस समय मुझे कुछ भी नहीं बताया। ये मुझे तब पता चला मेरी जमानत होने के लिए मेरे को पेश किया ना, तब मेरे को एक सौ इक्यावन में किया, वहाँ बंद किया। और फिर मुझे बोला कि बोल सुरक्षा मिल जाए, मेरे मेरी फैमिली को खतरा है। अभी मुझे कल से इतनी ज़्यादा धमकियाँ मिल रही है कि हद से ज़्यादा। मैं यहाँ बैठा हूँ, मेरे खिलाफ रिपोर्ट वहाँ दर्ज हो रही भीलवाड़ा में कि मैं उनको धमकी देने के लिए वहाँ गया हूँ। अभी हाँ, अभी भी अभी तक भी जा, जारी है मेरी धमकियाँ, गालियाँ वालियाँ मैंने सब उसमें प्रिंट आउट निकाल के भी रखा है और फ़ोन में भी दिखा देता हूँ आपको। इस महिला की कॉल रिकॉर्डिंग से लेकर मैं सारी डिटेल बता दूंगा, एक भी शब्द कहीं भी गलत हो तो ये डायरेक्ट एक ही बात बोल दी थी, बस चलो ना मुझे कहीं घूमने जाना। मुझे पता नहीं था कि ये ऐसा मुझे फंसाएंगे।
महिला आपके पास काम करती थी, आपके ऑफिस से जो चेक चेक भी चोरी किए।
काम ऑफिस में काम नहीं करती थी, ऑफिस का काम मैंने फ़ोन पे इसलिए दे रखा था कि घर में ही कर सकते हैं वो। वो मैंने पावर दे दिया ना तो वो ऑफिस में पूछ लेते आज कितनी गाड़ियाँ लगी, जो ट्रांसपोर्ट में गाड़ियाँ लगती है ना तो अलग अलग ऑफिस में। तो ये डॉक्यूमेंट चेक की बात नहीं, इन्होंने कई डॉक्यूमेंट चुराए हैं।
अब
मतलब बिल्टी बुक से लेकर मेरा बिलिंग बुक से लेकर पता नहीं क्या क्या चुराए हैं। अभी इनकी फ़ोटो भी आ गई मेरे पास, कैमरे की रिकॉर्डिंग आ गई है कि ये मेरे ऑफिस में तीस मार्च को आए थे, फिर इनके बाद इन शिवचरण जी की इनकी मीटिंग हुई थी।
आपका नाम बता दो।